नमस्कार दोस्तों गुड मॉर्निंग मैं सत्वीर चोधरी लेक्चिर ओफ एग्रिकल्चर साइन्स आज अपन ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर नंबर वन का टोपिक नंबर टू पढ़ेंगे जिसमें टोपिक का नाम है मर्दा छरण और मर्दा शरक्षन जिसे मर्दा का होता है तथा इन्हें रोकने के क्या-क्या उपाई हैं तो इसमें फास्ट ओपोल अपन सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि मर्दा शरण कहते किसको है मर्दा का अपने बोथिक रूप से कणू का हटना क्या कहलाता है मर्दा शरण कहलाता है या मर्दा अपरदन कहलाता है या विविन शरण शक्तियों द्वारा मर्दा कणू का एक स्तान से हट कर दूसरे स्तान पर चले जाना मर्दा शरण कहलाता है। तो इन विविन शक्तियों से मर्दा कणू को बचाना या कटने से रोकने को बचाना या सरण होने से बचाना मर्दा सरक्षन कहलाता है। देखे दोस्तों मर्दा शरण मुखे रूप से कौन कौन से हैं वो देखी आप। मर्दा शरण बोथिक रूप से मिट्टी कणू का अपने इस्तान से हटने की किरिया मर्दा शरण कहलाती है। लेकिन इधर देखिए मर्दा सरण को एक image के रूप में आप देखेंगे तो बड़े-बड़े पानी के माद्यम से नाले पड़ रहे हैं मर्दा का कटाव हो रहा है बहुत बड़ी मात्रा में इधर दूसरी तरफ भी आप खेत की तरफ देखेंगे गोर करके तो मर्दा का कट सकती है ज्यादा तर जिमेदार है इनसे कटाव को बचाना ही मर्दा सरण कहलाता है देखिए आप लोग इस image में आराम से देख सकते हैं कि मर्दा को घास पूस और डंटलों से डख रखा है इस डखने को मल्चिंग कहते हैं क्योंकि इस पे डाइरेक्ट ने तो वर्सा की ब सकता है next image में भी यह करका है गास फूस से मेट को डख रखा है जिसे मर्दा का शर्न कम से कम हो तीसरी image में आप देखेंगे पॉलेटेन सीट या प्लास्टिक सीट से मरदा सतय को कवर कर रखा है जिससे मरदा का परदन नहीं होता है देखिए दोस्तों मलचिंग के और भी कई फाइदे हैं इसमें मरदा नमी का सरक्षन हो सकता है खरपतवारों की व्रद्धी को रोका जा सकता है इसके साथ साथ भूमी में अनावशक रूप से उगने वाले खरपतवारों की व्रद्धी को भी कामे किया जा सकता है नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों पन मर्दा स्रण के प्रकार मर्दा स्रण मुखे रूप से दो प्रकार का होता है एक प्राकर्तिक श्रण दूसरा तवरित स्रण प्राकर्तिक श्रण कौन सा होता है वह च्रण जो वनस्पति आचादित मर्दाओं में वायू और जल के बरा रोका नहीं जा सकता है दूसरे बात करें अपन ताव रीद शरण की ताव रीद शरण जिमेद उसमेन यह के लिए मुखे रूप से दो कारक जन करकी दूसर सियम पहुंचा देते हैं देखिए इस परकार से जल के दोआरा यह श्रन हो रहा है मरदा में बहुत दरारें पर चुकी है यह जल स्रन का परकार है दूसरी बात करें अगर अगर अपन बात करें तीसरी इमेज में आप देखेंगे तो मरदा का कटाओ बहुत बड़े रूप में हो रहा है किसके माद्यम से हो रहा है जल के माद्यम से हो रहा है तो इस प्रकार का यह सरन है नेक्स्ट अपन बात करते हैं जल सरन के प्रकार दोस्तों जल सरन मुख्य रूप से चार प्रकार का होता ह जिसमें पहला है वो छार शरण इसको ड्रोफ ए कि रोजन या इस फ्लेस इरोजन के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट बात करें दूसरा सरण है परत शरण तीसरा सरण है रिल शरण और चोता सरण है गली एरोजन या आवनालिगा शरण। दोस्तों यह सरण चारूं मैं वर्स वारिश शुरू हुई और बर्सात की बूंदे टप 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 बरसना सुरू हुई इस दोरन क्या होगा मर्दा की उपरी सतय पर जो कण मोजूद रहते हैं बरसात की कारण ये चिन-भिन हो जाते हैं एक इस्तान से दूसरे स्तान पर आपस में लेकिन इसका कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता इसे कहते हैं बोच्छार श्रण या इस्पेसल इरोजन के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट अपन बात करते हैं परत श्रण जब वर्सात में ये कारी करम हो रहा था बारिस तोड़ीशी और तेज हो जाती है और वर्सा की गहनता क्या हो ज सुक्षम सरण के नाम से भी जाना जाता है ये सरण मनुस्य की नग्न आखु के द्वारा दिखाई नहीं देता है इसे किसान की मोत के नाम से भी जाना जाता है इसमें पोशक तत्वय का भौत बड़ी मात्रा में नुक्सान हो जाता है देखते ही देखते जितने पोशक तत पर तिसससे अडिक डलान वाली मरदाओं के अंदर क्या होता है छोटी छोटी नालियां पढ़ने लग जाती हैं जो क्रशी कारिये में बादाएं उत्पन करती हैं इसके बाद बात करें जब वर्षा की गहनता और बढ़ती है तो इसका रूप और विक्राल हो जाता है छोटी इसमें देखो क्या हो रहा है बरसांत की बूंद गिरी आपस में कन क्या हो गई तीतर वीतर हो गई इसका मरदा के उपर कोई प्रभाव ज्यादा नहीं पड़ता इसमें केवल एक प्रभाव पड़ता है क्या कि मरदा की जल सोशने की शमता क्या हो जाती है कम हो जाती है क्य के रूप में पोशक्तत्व भैवय के निकल गए अपने को इसका पता नहीं चलता है इसलिए इसको किसान की मोद का नाम दिया गया है नेक्स्ट अपन बात करते हैं रेल चरन मैंने बताया था कि छोटी-छोटी नालियां पढ़ जाती है जैसा गी इस परकार की और यह नालिय तो अपना रूप बढ़ा कर लेता है इस प्रकार से जैसा आउनालिका या गली इरोजन तो इस आउनालिका चरन में मर्दा का भोत बड़े रूप में नुक्सान होता है नदी के नारे वाले खेत बैकर नदी के साथ ही चले जाते हैं या भूमी की उपरी प्रत के कटाओ के हैं ऐसे जो जली चरन को एफेक्ट करते हैं तो इसमें से सबसे पहला फेक्टर है कौन सा जलवायू फेक्टर क्लाइमेट कैसे इसको एफेक्ट करता है क्लाइमेट इस प्रकार से एफेक्ट करता है इसको आपको पता है कि जब वर्सात की गहनता ज्यदा होगी तिवरता ज जल को मरदा क्या कर लेताamı कर लेग है कि अधिक तापमान के कारण कारण पधारतू का चट्टन का डीकंपोजिशन होता है फैलती है फैलती हैं जिससे वेधरिंग होता है और वेधरिंग के कारण है जब लिख haveBeat को जाती है अधिक वर्सा हो है तो अधिक वर्षा से यह पौशत तत्वे जल खनीजलाउन आदी बैकर एक खेट से दूसरे केट में निकल जाते हैं नेक्स बात करते हैं दोस्तों पन इस्तला गरती इसे टॉपोग्राफी के नाम से भी जाना जाता है टॉपोग्राफी मतलब इस तलकी आकरती जैसा कि इ क्या करेगा साथ साथ में मर्दागा कटावी करेगा इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं आपका खेत मान लीजी इस टाइप का है उपर जो सरपेस इस टाइप की है यह पानी बैकर कहा रहा है नीचे की तरह पा रहा है इदर से भी कहा रहा है नीचे की तरह पा रहा है इस प्रकार से इस्तला करती है, प्रभावित करती है, नेक्स्ट मर्दा गुण, सोईल का करेक्टर कैसे प्रभावित करता है, आपको पता है, जो मट्यार मर्दाएं होती हैं, काली मर्दाएं होती हैं, चिकनी मर्दाएं जिनको बोलते हैं, उनके मर्दाओं का कण का आकार ब मोटा होता है इनके कारण के होता है ये कंड़ जल्दी ही तीतर विधर हो जाते हैं तो ऐसी मर्दा कानाकार वाली मर्दाओं का अपरधन भी ज्यादा होता है नेक्स दोस्तो अपन बात करते हैं वनसपति का प्रभाव, वेजिटेशन का क्या इफक्ट है जिन मर्दाओं के उपर वनसपति उगी रती है गासपूस उगा रता है पसले उगी रती है तो वो क्या डाइरेक्ट बर्सांत की बूंदे उस जमीन की सत्य के उपर या भूमी की सत्य के उपर प्रहार नहीं कर पाती हैं तता उनकी जो पसलूं की और घास पुस्की जड़े रती है वो मर्दा को जाकड़े रती हैं जिस कारण से मर्दा का परधन या शरण बिलकुल भी नहीं होता है नेक्स्ट अपन बात करते हैं मानिविये कारक मानवारा कालक कैसे जिम्यदार है इस सीज के लिए कई बार क्या होता है जैसे मानलो भूमी का ड़लान इस प्रकार से है और मनुष्यवी जुताई इस प्रकार से ही कर रहा है तो ऐसी कंडिसन में क्या होगा मर्दा का कटाव जुताई के बाद में कम जुताई करें आप मतलब गहरी जुताई करने से क्या होगा जल को शोशन संता मर्दा की बढ़ेगी और कम जुताई आपको बाद में करनी है जब बारिश सली गई तो उसके बाद में क्या करना आपको कम जुताई मतलब अधो मर्दा से तक आपको को जोताई करते रहना है ये मानिमे कारग भी इसके लिए एफेक्ट करता है नेक्स्ट अपन बात करते हैं मर्दा सरक्षण की विदिया मतलब जल सरन से जो मर्दा का नुक्षान हुआ है उसको बचाया कैसे जा सकता है और इसमें दोस्तों पहली विदिया सस्थ समंदित जो डलान वाले छेत्र होते हैं, उनको समोची विदी के मादिम से रोका जा सकता है, इसे कंटूर फार्मिंग के नम से जाना जाता है, कंटूर क्या होती है, दो समान उचाई वाली रेखा जहां एक जगे मिलती है, उस रेखा को क्या कहते हैं, कंटूर रेखा कहते हैं, जैसे समाई उच्छाई इस image में आप देख सकते यहां पर और यहां पर यह रे खा अपन देख रहा हैं यह एक नोगार यह समान उच्छाई पर एक डलान वाले छेत्र को क्या कर रही एक बांट रही है तो जो डलान वाले छेत्र होते हैं उनमें इन कंट्रोरेखाउं का परियोग किया दाता है, जैसा कि आप image में देख सकते हैं, नेक्स्ट दोस्तों अपने बात करते हैं, भू परिशकर्ण, भू परिशकर्ण क्या होता है? भूमे के साथ जुताई, निराई, गुडाई, बुहाई, आदिस अभी किरियाई करना क्या कहलाता है भू परिश्करण कहलाता है आप अगर मर्दा की गहरी जुताई करेंगे सब सोयलर यंतर के माद्यम से करेंगे खेत को खुला छोड़ कर तो इसमें क्या होगा, जब बारिस आएगी तो पानी आउसोशन दर क्या होगी खेत की बढ़ेगी आउसोशन दर बढ़ने से क्या होता है दोस्तों मर्दा का कटाओ बिलकुल भी नहीं होगा तो इसे मर्दाशन को बचाया जा सकता है नेक्स्ट अपन बात करते हैं पलवार या मल्चिंग के नाम से भी इसको जाना जाता है मल्चिंग क्या होता है कावरिंग ओप सोयल सर्फेस मर्दा की उपरी सत्य को डखना ही मल्चिंग कहलाता है आप घास फूस के मादम से कुडा करकट के मादम से मर्दा की उपरी सत्य को डखने से वर्सा की बून्दू का डायरेक्ट परहर जमीन की सत्य पर नहीं पड़ेगा और मर्दा का कटाव क्या होगा कम से कम होगा इस मल्चिंग के और भी कई फाइदों हो सकते हैं जैसा कि खरपतवार नेंतरन हो सकता है मर्दागी सतय पे नमी वनी रह सकती है नमी का नुक्षान ज़्यादा नहीं होगा नेक्स्ट अगले बात करते हैं अपन पसल चकरगी पसल चकरगी शे कहते हैं क्रोप प्रोटेशन के नाम से इसको जाना जाता है एक निश्य छेतर में पसलों को अदल बदल के रबोना ही पसल चकर कहलाता है इसकी विश्यस्ता है क्या होती है जैसा कि दलहनी पसल के बाद एदलहनी पसल उगाए हैं गहरी जड़ वाली पसल के बाद कम गहरी जड़ वाली पसले उगाएं अधिक खाद चाने वाली के बाद कम खाद चाने वाले उगाएं अधिक पानी चाने वाली के बाद कम पानी चाने वाली पसले उगाएं ऐसा करने से दोस्तों जमीन में पोशक तत्वा भी बैलेंस रहते हैं तो मर्दा में सुगठेता भी बनी रती है देखो ये जो फिल्ड बदलकर पसनूं का बोने से मर्दा कटाओ कम होता है next अपन बात करते हैं यांतरिक विदिया जल्चरन को रोकने वाली यांतरिक विदी कौन सी है mechanical method कौन कौन से तो mechanical method में सबसे पहला है क्यारी बनाना या थावले बनाना देखिए इस फिल्ड को अलग-अलग क्यारियों में बाट रखा है तो इस क्यारी का पानी इसी क्यारी में रहेगा इसका पानी इसमें रहेगा इसका पानी इसमें रहेगा पानी एक दूसरी जगे बैके नहीं जाएगा तो मर्दा का कटाओ बिलकुल भी नहीं होगा मतलब य बात करते हैं थावले के अंदर इस पोदे में प्रोपर रूप से थावला बना दिया गया अगर यह थावला बना दिया तो थावले का पानी थावले के अंदर ही रहेगा एक रिंग के अंदर ही रहेगा यह दूसरे पोदे को डिश्टब नहीं करेगा बैकर पानी एक इस्ता थावले मना के भी आप रोक सकते हैं, नेक्स्ट अपन बात करें, अधो भूमी की गहरी जूताई, अधो भूमी मतलब सब सोयल जो होती है, नीचे की जमीन होती है, वहां तक ही आप जूताई करें, इसके लिए आप सब सोयलर नामक यंत्र का परियोग कर सकते हैं, ये सब सोयलर नामक यंत्र गहरी जूताई करता है, जिससे क्या मरदा में पानी आउशोशन की दर बढ़ती है, आपको ये क्यूशन भी पूचा जा सकता है वेटा, कि गहरी जूताई करने वाला या मिट्टी पलटने वाला यंत्र कौन सा है, सब सोयलर नामक यंत्र है, नेक् निएान सोय ध्यूंखिन इसमें ढाल के अकोरडिंग रेखायें बनाई जाती हैं इस परकार से को एक जबूत्र सेप के अंदर बनाई जाती है ठीक है यहां तकट्रे के अंदर कॉरानिय का दूर्टर के कन्ट्रोल गया पानी सबूत्र के अंदर बढ़ाया और गठाया भी जा सकता है अगर डलान अधिक है इस तरीके से तो कंटूर की लंबाई क्या कर सकते हैं गठा सकते हैं अगर डलान ऐसे कम है तो कंटूर की लंबाई क्या कर सकते हैं आप बढ़ा सकते हैं आगे बात करते हैं कंटूर खाई बनाना कंटूर खाई में और कंटू टेरसे से में फरक क्या है वो देखो इसमें क्या करते हैं बीच बीच में तो ये पसल की जो पटियां होगा रखी है और नीचे सारे साइड में क्या खोड़ा है खाई खोद रखी है एक्स्रा जो पानी होता है इन खाईयों में आके गिर जाता है और खेट से तुर भोट ज्यादा पाए जाती है जिने शेत्रों में रेतली मरदाइं पाइ जाती है गर्मियों के अधिक आंधी चलती है या हवा की इस हंतरा तीवर रहती है विप्रीते हैं भांट के एक आरण होते हैं Oh मुखह रूप में वायो श्रण तीन प्रकार का होता है दोस्तों पहला इसमें siitä निलंबन है दूसरा mm से कम होता है, तथा उच्छलन के अंदर मर्दाकणों का आकार 0.1 से लेकर 0.5 mm होता है, तथा सत्य सर्पन के अंदर मर्दाकणों का आकार 0.5 से अधिक होता है. मतलब ये मर्दाकण हलके हैं, ये इन से थोड़े भारी है और ये थोड़ा और ज्यादा भारी है, इस परकार का सिचुएशन होता है, अब इन में होता क्या है, नेक्स्ट अपन बात करें, देखो इस परकार से, मर्दाकण पहला सस्पेंशन, इसको कहा निलंबन, कि क्या कहा निलंबन हवा का प्रेशर इधर से लग रहा है मरदाकन क्या है हलके हैं 0.1 mm से कम इनका क्या है व्यास कम व्यास होने के कारण कम भारी होने के कारण प्रेशर के करण यह मरदाकन उपर उड़ जाते हैं और जारू किलोमेटर तक दूरी तक यह चले जाते हैं इसका आपको मैं स्लाइड में दर से दिखाने जा रहा हूं, इस प्रकार से देखिए दोस्तों, ये आंदी जब आती है, तो आकास का रंग इस प्रकार चू जाता है, ये एक प्रकार से निलंबन का प्रकार है, इसमें जो हलके कन्ते, छोटे कन्ते, हवा के प्रेसर के करन, उपर उठके चले यह निलंबन होता है इसमें मर्दा का केवल 3 से 5 प्रतिशत नुक्षान होता है कि इस चरण में केवल इतना ही नुक्षान होता है next अपन दोस्तों बात करते हैं वापस उसी पर जलते हैं कि सालटेशन सालटेशन को उच्छलन के नम से जाना जाता है कि उच्छलन में क्या वही हावा का दबाव लगा यह मरदाकन उन्चे क्या होते हैं बाहरी नहीं लंबनवाले से इनका व्यास पताया WhatsApp 0.1-0.5 तो यह मर्दा कन उड़तो सकते नहीं भारी होने के करण अरे भारी आद में होगा तो थोड़ा कम उड़ेगा यह माल वहित तरीकर से यह उच्छलकर एक स्तानसे दूसरी स्तान पर वहीं किर जाते हैं कुछ दूरी पर जाके इस में आप दरसे देख सकते हैं इस प्रकार से जैसे रेगिस्तानी छेत्रों के अंदर रात को टीला यहां पर बना हुआ था और आपने सुबह उठके देखा टीले को टीले आपको मिला यहां पर मतलब यह मर्दाकन उचल के एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर गिर जाते हैं इसमे मर्दा का पच्चास से पिच्यत्र प्रतिशत नुक्षान होता है मतलब सबसे ज़्यादा अगर वायू शरण में बात की जाए तो उच्छलन के माद्देम से ही नुक्षान होता है दोस्तों ऐसा क्यूशन एक्जाम में काफी बार पूचा गया है जैसे आपके जैट और आई सरपन की तो सत्य सरपन में क्या होता है सत्य सरपन में ये कण और ज्यादा बारी होते हैं 0.5 mm से भी क्या है अधिक व्यास है ने तो ये कण उचल सकते ने ये कण उड़ सकते ये कण रेंक कर एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर चले जाते हैं इसमें क्या होता है मर्दा का प्रतिशत तक होता है आप इसकी सिच्वेशन भी देख शकते हैं यह सिच्वेशन इसमें मर्दाकण एहलों को कैसे प्रभावित करते हैं और कौन-कौण से फैक्टरिस के लिए कारक इसके लिए जिमेदार हैं देखे दोस्तों जल वायुकार लग्षित देस दोस्तों जानुने सामाल याउगार्ण देखें कैंए दोस्तों ये सबसे भारत के कि सरगह ए कि स सरंब होता है तो भारत के कौन से राजे में सबसे अधिक वायुश्रण होता है उसका नाम है अपना राजस्तान पुराजस्तान में सबसे अधिक वायुश्रण होता है और अगर क्यूशन दूसरा आप पूचे कि राजस्तान के किस जिले में सबसे अधिक वायुषरण की समश्या पाई जाती है तो दोस्तों राजस्तान के जैसल मेर जिसके अंतरगत या जिसके अंदर सबसे कम वायुषन होता है तो दोस्तों इसका आंसर जाता है हिमाचल परदेश में आपको पता है कि बरत ज़्यादा गिरती है वह वाहां पर बालूरेथ कम है तो यहां पर वायुषन की समस्षय क्या होती है कम होती है तो इसमें देखो जो वापर रेत कौन सी है बालू या रेतिली मर्दा है तो अधिक दबाव के कारण वायू के अधिक दबाव के करण क्या होता है रेत एक स्थान से उड़के दूसरे स्थान पर चली जाती है तो इस प्रकार से जलबाई जी दूसरा मर्दा कैसे जिमेदार है आपको पता है काली मर्दाओं के करण आपस में सू गठेता से चिपक के रहते हैं और बलोई तथा रेती ली मर्दाओं के करण आप टीतर वीतर पहले से रहते हैं जैसे ही वायू का दबाव लगा मर्दाकर एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर चले जाते हैं इस प्रकार से मर्दा जिम्यदार है नेक्स्ट बात करें वनस्पती जिन मर्दाओं को वनस्पती ने ढख रखा है उन मर्दाओं के उपर ने तो बारिस का ज़्यादा डायरेक्ट प्रभाव पर रहा है ने मर्दा ने वायू का पर रहा क्योंकि ये मर्दाओं जो वनस्पती स्वाज़े श्माटाफ्टी जट्था city यह परसेति श्राल वतम धजू रोक ाफवर मर्दा सोगट में मरत करते हैं या टोपब्रव सरी यह जल उनकी सोब थान इसे च्रेल명 से लाइकव 늘 लें टाइप होती है इस प्रकार से होती है तो ऐसे छेत्रों में उपर की मर्दा उड़ के नीचे वाले छेत्रों में चली जाती है नेक्स्ट बात करते हैं वाई उस्षरण को नियंत्रण कैसे किया जाए उसके लिए पहले जिम्यदार है क्रशी क्रियाई कि दोस्तों अगर आप डहलान के लंबवत जूताई कर रहो जैसे आपके खित का डहलान इस प्रकार से हैं तो आपको डहलान के वीपरीत जूताई करनी चाहिए पहली बात दूसरी बात मर्दा सत्य को नम बनाना रखना चाहिए मर्दा सत्य है उसको नम बनाना चाहिए मतलब मर्दा को खुला छोड़ रखा आपने तो उस सत्य को पानी की मादिम से सिचाई करके गीला करके आपको रखना चाहिए जिससे वायुश्रण नहीं होगा अगली बात आप मल्चिंग का परियोग कर सकते हैं या पलवार का पर सत्य को डंटल से गाजपू से पसल आउसेस से आप क्या करें डखर रखें जिससे मर्दा का वायुश्रण कम होगा नेक्स्ट अपन बात करें इसमें आप समय समय पर खाद डालें खाद डालने से क्या होता है मर्दा में कार्बनिक पधार्त के मात्रा अधिक बढ़ती है कार्बनिक पधार्त बढ़ेगी तो मर्दा जो कण होते हैं वो आपस में चिपकने के शम्ता ज्यादा विक्षित करते हैं इसके साथ साथ में आप हरी खाद का परियोग करें वो ही क तार्बनिक पधारत के मात्रा हरिखाद से क्या होगी इनकरीज होगी जिससे क्या होगा मतलब मर्दा का कटाव कम से कम होगा साथ साथ में आप हलकी सिचाई करें, फंवारा वगेरा से, मर्दा की सतय को खुला नहीं छोड़ें, ग्रिश्म कालीन जो जूताई कर रहे हों आप, वो करके आप खुला छोड़ देते हैं, मर्दा की सतय को तो वो आपको नहीं करना चाहिए, ऐसी क्रशी करें आपको पनना साथ साथ में ऐसी पसलें उगाएं जो मर्दा सतय को कि अगर आप कवर करती हैं या डखकर रखती हैं, जैसे दलैनी पसल मर्दा की सतय को डखकर रखती हैं, आगे बात करें अपन, वायू रोदक व्रक्षूं की पट्टियां लगाएं, जिन छेत्रों में वायु श्रण की शमश्या ज्यादा है, वाँ पर समकोन स्तिती में, समकोन का मतलब पस्सिम छेत्र में तथा उत्तर छेत्र के अंदर समकोन के रूप में वरक्ष लगादें, इस प्रकार से वरक्ष लगादें, क्योंकि आपको पता है, उत्तर दिशा से ठंडी हवाईं आती हैं, और दक्ष डूसरा इसमें देख सकते हो अलग-अलग प्टियां लगा रखिए इस प्रकार से खेत के चारूं तरब तो इने प्टिव के लगाने से इन वरक्षू से मर्दा का कटाव कम होगा क्योंकि मर्दा के संप्रख में डायरेक्ट हवा नहीं आएगी वाय रोदक व्रक्ष किस करम में लगाएं यह हमेशा आपको पिरामड सेप में लगाने हैं दोस्तों इस प्रकार से मतलब पहले आपको छोटा प्लांट लगाना है फिर उससे बड़ा लगाना है फिर उससे बड़ा लगाना है फिर उससे बड़ा लगाना है इस प्रकार से आ लगाने चाहिए को आगे बात करते हैं आप नीम लगा सकते हो करंज लगा सकते हो बबूल लगा सकते हो क्यारी लगा सकते हो एसे वरक्ष्ण का प्रियोग कर सकते हो आगे बात करते हैं दोस्तों मिट्टी के टीलों को आचा दिद रखना मतलब अगर आपके टीले वाली भूमी है तो अगर खुली पड़ी है तो इन टीलों को क्या करना चीए अपने को डखना चीए डखे कि इसके माद दिन से उसके उपर जंगली पोदे लगा सकते हैं जैसे अग्स आप अंजन घास लगा सकते हैं अंजन घास भी क्या करती है मरदा सत्र की एक प्रशित घास है तो पशु के चारे तभा मरदा कटाओं को रोकने में क्या है इसके बाद में सेभन घास ये सेभन घास भी रेगिस्तानी छेत्रों की बहुत इंपोर्टेंट घास है ये पसु के चारे तथा मरदा कटाओ को रोकने में साइक है इसके अलावा आप अरंडी भी लगा सकते हैं इस अरंडी के माद्यम से भी मरदा सतय को कवर कर सकते हैं आप ये ऐसे पोदे हैं जिनकी आवशक्ता पानी की आवशक्ता होता है कि भारत में सबसे अधिक जल्चरण का होता है भारत में सबसे अधिक जल्चरण राज्य का नाम दे के पूछ ले तो दोस्तों सबसे अधिक जल्चरण है भारत में का होता है इसका आंसर है पस्मी बंगाल क्योंकि पस्मी बंगाल में पानी ज्यादा है इसलिए यह आपर जलसरन सबसे अधिक होता है कि राजस्तान के किस जिले में सबसे अधिक वाईशरन होता है कि वाईशरन तो आप बताइंगे याफ़ जैसलमे DR और बाडमे Marriage और यदि आपसे क्यूशन पूले कि सबसे अधिक जल्षरण की बात कर ले किसकी बात कर ले जल्षरण और जीला देके पूझ लिए जाए तो राजस्तान के कोटा जीले में सबसे अधिक जल्षरण होता है और क्यूशन यह पूझ ले कि राजस्तान के किस जीले में सबसे कम आगे कि भारत के किस राज्य में सभसे अधिक जल्षरण होता है तो बारत कि स्व administrator में और सबसे कमम एकसरन हिमाचल परदेश में अ में इसकी सॉषिन आपके आ सकते हैं दोस्तों दोको बोड एक्जाम में की नेशन के इसाब से भी यह टोपिक बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है साथ में आपके जो जैट आइसी आर कॉंपेटिशन एग्रिकल्चर सुपरवाइजर वगेरा के लगते हैं उनमें से भी इस टोपिक में से क्यूशन आत हैं जै हिंद जै बारत